नमस्कार साथियों, तो हम लोग देख रहे हैं Bihar SSC CGL third 2022 का PRACTICE SET। तो ये PRACTICE SET नंबर 5 है। तो चलिए देखा जाए क्या क्या क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन कह रहा है 1665 ईस्वी में शिवाजी ने किस स्थान को अपनी राजधानी बनाई थी? तो 1665 ईस्वी में शिवाजी ने अपनी राजधानी बनाई थी रायगढ़ को, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय के सहयोग से निम्नलिखित में से कौन सा वायसराय 1829 में सती प्रथा को समाप्त किया था? तो वो किए थे लॉर्ड विलियम बेंटिक के सहयोग से, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, सन्यासी विद्रोह का प्रमुख केंद्र था। तो सन्यासी विद्रोह का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो प्रमुख केंद्र था बिहार और बंगाल, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के मामलों की जांच हेतु निम्नलिखित में से किस कमीशन की नियुक्ति की गई थी? तो वो की गई थी पील कमीशन की नियुक्ति, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, 1924 में निम्नलिखित में से किसने कानपुर में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की थी? तो वो किए थे सचिंद्र सान्याल ने, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शासक जैन धर्म के अनुयायी नहीं था? तो वो हो जाएंगे अशोक, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है कि उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो वो किए थे गोपाल, जो कि पाल वंश के संस्थापक भी थे। अगला क्वेश्चन है, सूर्य एक गैसीय गोला है जो बना हुआ है। तो वो बना हुआ है 71% हाइड्रोजन और 26% हीलियम से, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक आर्थ-, प्रत्येक आर्थिक वर्ष की एकदम शुरुआत से व्यय की प्रत्येक मद सघनतम मूल्यांकन क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है शून्य आधारित बजट, शून्य आधारित बजट, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पादन डैश क्षेत्र की गतिविधि है, यानी वो किस क्षेत्र से आता है? तो वो आते हैं प्राथमिक क्षेत्र से, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार के प्रमुख आर्थिक सलाहकार कौन है? तो भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन है, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक गैर संवैधानिक है? कौन सा आयोग जो है एक गैर संवैधानिक है?
तो वो हो जाएंगे नीति आयोग, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? तो इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र की शुरुआत की थी महात्मा गांधी ने, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, दो हज़ार इक्कीस के अंत तक विश्व का सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश कौन सा था? तो वो था चीन, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है कि 2011 के जनगणना के अनुसार जनजातियों की जनसंख्या संपूर्ण भारत की जनसंख्या का कितना प्रतिशत था? कह रहा है कि 2011 की जनसं जनगणना के अनुसार जनजातियों की जनसंख्या संपूर्ण भारत की जनसंख्या का कितना प्रतिशत था? तो वो था आठ दशमलव छः प्रतिशत, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा जारी की जाती है? तो वो जारी की जाती है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की घोषणा कब की थी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिजिटल का इंडिया कार्यक्रम की घोषणा कब की थी? तो वो की थी इक्कीस अगस्त 2014 को, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है? तो दल बदल से संबंधित प्रावधान का उल्लेख है हमें मिलता है दसवीं अनुसूची में, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष अध्यक्ष थे फजल अली, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका प्रचार भी कर सकता है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संभव है? तो वो अनुच्छेद है अनुच्छेद 25, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में राष्ट्रपति के पद पर रहे थे? तो वो रहे थे बी डी जत्ती, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है कि एक किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो वो दिया गया है अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, मछलियों तथा उनसे संबंधित उद्योगों का अध्ययन क्या कहलाता है?
तो वो कहलाता है इक्विथियोलॉजी, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कोशिका का नियंत्रक, कोशिका का नियंत्रण केंद्र कौन है? तो वो है केंद्रक, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? तो वो है डीएनए, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी पारिस्थितिकी तंत्र में एक दिवसीय एक दिशीय प्रवाह दर्शाता है? तो वो दर्शाता है ऊर्जा, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना किसने की थी? Green house green house gas की संकल्पना किसने की थी? तो वो किए थे जोसेफ फ्रोसियर, जोसेफ फ्रोरियर है, फ्रोरियर, जोसेफ फ्रोरियर, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, सुपर कंडक्टर की चालकता होती है, कितनी होती है? अधिक, कम, शून्य या अनंत? तो सुपर कंडक्टर की चालकता होती है अनंत होती है, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसने दिया था? भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसने दिया था? तो वो दिया था गैलीलियो ने, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परमाणु नाभिक के घटक क्या है? परमाणु नाभिक के घटक क्या है? तो वो घटक है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय क्वांटम संख्याएं प्रदर्शित करती है। चुंबकीय क्वांटम संख्याएं प्रदर्शित करती है किसकी? वो करती है कक्षाओं का अभिविन्यास को, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो वो है मानसेर, यानी हरियाणा के मानसेर में है राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था या संस्थान शतरंज की विश्व चैंपियनशिप करवाती है? तो वो करवाती है एफ I D E, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद में स्थायी एवं अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो इसमें होती है टोटल दोनों मिलाकर, स्थायी और अस्थायी मिलाकर दोनों होती है पंद्रह, जिसमें से पाँच स्थायी है और जो है दस जो है अस्थायी है। अगला क्वेश्चन है, इक्कीस जून 2022 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम किस थीम के साथ मनाया गया? कह रहा इक्कीस जून 2022 को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस थीम के साथ मनाया गया? तो वो थीम थी मानवता के लिए योग, यानी ऑप्शन नंबर ए।
अगला है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में पुनः रखा है? उसे रखा है पाकिस्तान में रखा गया है, पाकिस्तान को रखा है, लेकिन अभी हाल फिलहाल में इसे हटा दिया गया है पाकिस्तान को। अगला क्वेश्चन है, आ, हाल ही में मानिक साहा किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? तो मानिक साहा भी बने हैं त्रिपुरा के, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय पत्रकार को मरणोपरांत पुलित्जर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो वो किए गए हैं किसे? दानिश सिद्दीकी को, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ने किसे वर्ष 2022 का विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? करा हाल ही में किसे वर्ष 2022 का विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया है डॉक्टर सिंथिया रोसेंजविंग, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, किस फुटबॉल टीम ने हाल ही में संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब जीता है? तो वो जीता है केरल, अभी जीता है, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, रक्त कैंसर की रोकथाम में प्रयोग किए जाने वाले रेडियो समस्थानिक कौन सा है? तो वो रेडियो समस्थानिक है कोबाल्ट सिक्सटी, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, आई आयोडीकृत लवण में रहता है। करा है आयोडीकृत लवण में क्या रहता है? तो वो रहता है पोटेशियम आयोडाइड, यानी ऑप्शन नंबर ए। आयोडीकृत लवण में पोटेशियम आयोडाइड रहता है। अगला क्वेश्चन है, 2024 में ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ होगा? 2024 में ओलंपिक खेल का आयोजन कहाँ होगा? Japan, France, Australia, New Zealand. तो ये होगा फ्रांस में होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर किस देश को रहा, किस कि कौन सा देश था? अमेरिका, चीन, नॉर्वे या जर्मनी? तो वो था नॉर्वे, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, बिटमैन कप का संबंध किससे है? हॉकी से, टेनिस से, पोलो से या फिर क्रिकेट से? तो वो है टेनिस से संबंधित है बिटमैन कप का। अगला क्वेश्चन है, गामा किरणें है क्या है? तो गामा किरणें है उच्च ऊर्जा वाले विद्युत चुंबकीय तरंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, संविधान का निम्नलिखित निम्न में से कौन सा एक आपात उपबंध से संबंधित नहीं है?
तो वो कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद 350, यानी ऑप्शन नंबर सी। इसमें अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है ये राष्ट्रीय आपात के लागू किया जाता है इसके द्वारा। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में है जो कि ये राष्ट्रपति शासन को लागू किया जाता है। अनुच्छेद तीन सौ साठ में जो है वो आपा वित्तीय आपात को लागू किया जाता है। तो इसमें से तीन सौ पचास जो है ये आपात उपबंध से संबंधित नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है, पहली शताब्दी में निम्नलिखित में से कौन सी विदेशी यात्री ने नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी थी? तो वो लिखी थी प्लिनी, यानी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समिति को लघु लोकसभा भी कहा जाता है? तो वो कहा जाता है लोक लेखा समिति को, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, स्थिर ताप पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है, यह नियम किससे संबंधित है? तो यह नियम संबंधित है बॉयल के नियम से, यानी ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसके लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।